Please subscribe my channel. It's really motivate me to make more video for you.
Welcome student, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि bridge को किस तरीके से एनालाइज करते हैं, उस bridge को जिसमें हमारी बहुत सारी ट्रसेस लगी होती हैं, जिसमें हमारी कंक्रीट की रोड होती है और नीचे हमारे I section beam लगे होते हैं। तो आज की वीडियो में हम bridge को एनालाइज करेंगे on the basis of vibration frequency. हम चेक करेंगे कि कितनी vibration frequency पर या फिर कितनी भूकंप की frequency पर वो bridge गिर जाएगा सब। तो हमें पहले से ही पता होना चाहिए कि हमारा जो bridge है वो कितनी frequency को सस्टेन कर सकता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। vibration analysis करने के लिए हमें जाना होता है मॉडल एनालिसिस में। तो डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर मॉडल एनालिसिस का मॉड्यूल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप राइट क्लिक कर कर मटेरियल को डिफाइन कर सकते हैं। एडिट करने के बाद मैंने इससे पहले वाले एनालिसिस में सारे मटेरियल्स डिफाइन किए हुए हैं, इसलिए मैं डायरेक्टली उन मटेरियल्स को यहाँ पर इंपोर्ट कर लूँगा, जिससे कि वो मटेरियल्स मेरे यहाँ पर फीड हो जाएंगे। ये ऑलरेडी यहाँ पर फीड हो चुके हैं। इसके बाद मैं राइट क्लिक करूँगा ज्योमेट्री पर। ज्योमेट्री में जाने के बाद यहाँ पर मैं अपनी ज्योमेट्री को इंपोर्ट कर लूँगा, जो भी मेरी डिज़ाइन की ज्योमेट्री है। सपोज़ ये मेरी जो डिज़ाइन है उसकी ज्योमेट्री मैंने यहाँ पर इंपोर्ट कर ली है। इसके बाद मैं डबल राइट क्लिक करूँगा मॉडल पर। आप डबल क्लिक कर कर भी ओपन कर सकते हैं या फिर राइट क्लिक करने के बाद एडिट पर क्लिक करने के बाद भी आप उसको ओपन कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये हमारा bridge यहाँ पर इंपोर्ट हो चुका है। चलिए अब इसमें बाउंड्री कंडीशन लगा देते हैं। ये जो ग्रीन पोर्शन आपको दिख रहा है ये हमारे सारे ट्रसेस हैं। Then ये जो आपको यहाँ पर ग्रे और ये पीछे की साइड ये ऑरेंज कलर का जो सेक्शन है ये हमारी कंक्रीट की रोड है जिसके ऊपर बिटुमिन की लेयर है। इसके बाद जो हमारे साइड में है ये रेस्ट है, ये चलने के लिए जो होते हैं साइड में फुटपाथ जो होता है। इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये हमारे I section beam है। जो ये I section beams, अगर मैं आपको उसको जूम कर कर दिखाऊं तो शायद आपको I section beam का सेक्शन दिख जाए यहाँ से, लाइक this. जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये यहाँ पर I section beam है और ये यहाँ पर मैंने इसको यहाँ पर थोड़ा सा रोलिंग सपोर्ट दी हुई है, क्योंकि अगर ये सिर्फ सिंपली सपोर्ट या फिर सिर्फ रखे हुए भी हों तो हम यहाँ पर इनको रख सकते हैं। तो ये है हमारा कंप्लीट डिज़ाइन bridge का। चलिए अब इसमें यहाँ पर लेयर प्रॉपर्टीज़ और मटेरियल डिफाइन कर लेते हैं। यहाँ पर हम राइट क्लिक कर इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे I section beam आ जाएंगे। जैसे ही मैं I section beams पर क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ये one two three four five ये पांच I section beams हैं, ये सारे के सारे सिलेक्ट हो गए हैं ऑटोमेटिकली। अब यहाँ पर नीचे जो मटीरियल्स आ रहा है ये है स्ट्रक्चरल स्टील। आप चाहें तो यहाँ से मटीरियल इनका चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारा स्टील लिखा हुआ है, तो अगर हमारा I section beam steel का बना हुआ है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारी ये जो हमारी स्ट्रक्चरल स्टील वाली जो प्रॉपर्टी, जो हमने स्टील में जो प्रॉपर्टी डिफाइन की होंगी वो यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगी। अगर आपका I section beam अलग मटेरियल का बना हुआ होगा तो आप इंजीनियरिंग डेटा में जाकर उसको डिफाइन कर सकते हैं कि उस I section beam की क्या मटेरियल प्रॉपर्टीज़ हैं। चलिए तो अब नेक्स्ट कंपोनेंट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा ये लेयर्स। आप देख रहे होंगे जैसे मैंने यहाँ सेकंड कंपोनेंट पे क्लिक किया तो यहाँ पर ये साइड वाला और ये जो नीचे की लेयर्स है ये सिलेक्ट हो गई है। ये होती है हमारी कॉन्क्रीट की लेयर। जब भी हम रोड को डिफाइन करते हैं, रोड को बनाते हैं, तो हमारी यहाँ पर कंक्रीट की लेयर होती है और ये ऊपर वाली लेयर जो होती है वो बिटुमिन की होती है। तो यहाँ पर ये ऑलरेडी क्लिक करने पर सिलेक्ट हो गई है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने कंक्रीट की प्रॉपर्टीज़ डिफाइन की हुई हैं, इस पर क्लिक करूँगा तो ये मटेरियल प्रॉपर्टी इसकी भी डिफाइन हो जाएगी। नेक्स्ट कंपोनेंट पे क्लिक करेंगे तो हमारे ये ट्रसेस सेलेक्ट हो गए हैं, जो कि ये सारे के सारे ट्रसेस हैं बाहर वाले, जैसे आप देख पा रहे होंगे, और ये नीचे भी इसकी एक लेयर बिछी हुई है। तो ये हमारा स्ट्रक्चरल स्टील का होता है। अब हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑलरेडी हमारा स्ट्रक्चरल स्टील सेलेक्ट हो रखा है, तो हम इसको एज इट इज़ छोड़ देंगे। देन इसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा देखो स्लैब वन है और ये स्लैब टू है। तो ये हमारे काफ़ी सारे स्लैब्स हैं। एक हमारा स्लैब ये वाला है, एक ये वाला है और एक ये बीच में छोटा सा स्लैब है। ये तीनों के तीनों कंपोनेंट हमारे स्लैब है। स्लैब का मतलब ये जो हमारा ऊपर बिटुमिन की लेयर होती है, ये इस पार्ट को मैंने स्लैब नाम से सेव किया था, बट ये जो होती है, ये जो ग्रीन अभी सिलेक्ट हो रखा है, ये हमारी बिटुमिन, बिटुमिन की लेयर होती है। तो हम यहाँ से जाकर स्ट्रक्चर स्टील हटाकर यहाँ पर इसकी प्रॉपर्टी चेंज कर देंगे, दैट इज़ बिटुमिन. तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये बिटुमिन सेट हो गया है मटीरियल। तो ये जो हमारी सपोर्ट्स हैं, जो बाकी के कंपोनेंट बचे हैं वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। ये देखो ग्रीन, जैसे मैंने सपोर्ट पर क्लिक किया टेन पर, तो ये यहाँ पर सेलेक्ट हो गई हैं। इनकी भी मटेरियल प्रॉपर्टीज हमारी वही होती है जो कि हमने आई सेक्शन बीम की रखी थी। तो हम इनकी मटेरियल प्रॉपर्टी को चेंज नहीं करते, हम इसको वैसे ही छोड़ देते हैं, स्ट्रक्चर स्टील ही रखते हैं। तो यहाँ पर हमारी सारी मटेरियल प्रॉपर्टीज डिफाइन हो गई हैं। चलिए अब यहाँ पर हम बाउंड्री कंडीशन लगा देते हैं, क्योंकि, क्योंकि इस तरीके के जो ब्रिजेस होते हैं वो सिर्फ दोनों एंड से सपोर्ट होते हैं, इसमें बीच में कोई भी सपोर्ट नहीं होती है। यानी एक हम यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और एक हम पीछे की साइड सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरीके से सपोर्ट देते हैं। सपोज मैं इसको एनालाइज कर रहा हूँ providing fix support at the I section beam, यानी कि जो हमारे आई सेक्शन बीम है यहाँ पर ही मैं फिक्स सपोर्ट इसको प्रोवाइड करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर मॉडल पर राइट क्लिक करूँगा, इंसर्ट करूँगा, इंसर्ट करने के बाद यहाँ पर फिक्स सपोर्ट पर क्लिक करूँगा। तो मैं इसके ये वाली जो पोर्शंस हैं आई सेक्शन बीम के, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ से मैं इसको फिक्स कर रहा हूँ। एक ये पोर्शन हो गया, इसके अलावा हमारा एक ये पोर्शन हो गया, यानी कि जो आई सेक्शन बीम है यहाँ से ये फिक्स हो रखा है bridge. ये मैंने सारे सेलेक्ट कर लिए हैं वन साइड के। अब मैं इसको रोटेट करूंगा bridge को ताकि हम दूसरी अपोजिट साइड आ जाएं। इसके बाद आप यहाँ पर जाएंगे, देन अगेन वापस आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। याद रखिएगा आपको ये जो क्लिक करने हैं ये कंट्रोल का बटन दबा कर रखना है, नहीं तो आप एक टाइम में एक ही सिलेक्ट कर पाओगे। अगर कंट्रोल का बटन दबा कर रखोगे तो वो जो सिलेक्ट हुआ है वो भी रहेगा और जो आप नेक्स्ट सिलेक्ट कर रहे हो वो भी रहेगा।
ये हमारी सपोर्ट्स यहाँ पर लग गई हैं। देन इसके बाद आप अप्लाई पर क्लिक करोगे तो आप देख पाओगे कि फिक्स सपोर्ट यहाँ लिखा हुआ आ गया है और यहाँ पर ब्लू कलर आ गया है, यानी कि ये यहाँ से फिक्स हो गया है। इसी तरीके से अपोजिट साइड में भी आप देखेंगे तो यहाँ पर भी ये ब्लू कलर आ गया है, यानी ब्लू कलर रिप्रेजेंट कर रहा है हमारी फिक्स सपोर्ट को। चलिए, तो हमने इसमें फिक्स सपोर्ट लगा दी है। तो जो मॉडल एनालिसिस हम परफॉर्म करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो मॉडल एनालिसिस को परफॉर्म करने के लिए जो हम बाउंड्री कंडीशन यूज़ कर रहे हैं that is fix support and material properties. तो मटेरियल प्रॉपर्टीज़ हमने यहाँ पर डिफाइन कर दी है, अलग-अलग कंपोनेंट की अलग-अलग पार्ट्स की अलग-अलग मटेरियल प्रॉपर्टी हम डिफाइन कर चुके हैं। फिक्स सपोर्ट भी हमने ऑलरेडी लगा दी है। इसके बाद हम यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे मैश पर, हम जनरेट मैश पर क्लिक करेंगे। मैं सिर्फ नॉर्मल मैश को जनरेट कर रहा हूँ। जब आप इस कंपोनेंट को बनाएंगे या फिर आप एनालाइज करेंगे तो प्लीज़ आप मैश को और थोड़ा रिफाइन कर लीजिएगा। मैश को रिफाइन करने से क्या होगा कि जो आपकी आंसर्स हैं, जो आपके रिजल्ट्स हैं, वो और ज़्यादा इन्हांस हो जाएंगे। बट यहाँ पर मैं मैश को ज़्यादा इंप्रूव इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं मैश को ज़्यादा इंप्रूव करूँगा तो मेरा जो सिमुलेशन का टाइम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और रिजल्ट मुझे काफ़ी टाइम के बाद मिल पाएंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मैशिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आप देख रहे होंगे कि मैशिंग का जो साइज़ है वो बहुत ही ज़्यादा पुअर है क्योंकि जो ज्योमेट्री है वो बहुत ज़्यादा बड़ी है। बट ये सॉफ्टवेयर पर आपको छोटी दिख रही होगी, बट ये साइज़ में बहुत ज़्यादा बड़ी है और इसीलिए इसको मैशिंग करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा है। बट स्टिल अभी भी मैशिंग इसकी उतनी रिफाइन नहीं हुई है। आप चाहें तो उसकी मैशिंग और रिफाइन कर सकते हैं, उसके आपके पास बहुत सारे मेथड होते हैं मैशिंग को रिफाइन करने के लिए। मैं एक आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। सपोज आप राइट क्लिक करेंगे मैशिंग पर, इंसर्ट में जाएंगे तो ये सारे के सारे जो यहाँ पर आ रहे हैं ये सारे मैशिंग के मेथड हैं मैशिंग को इम्प्रूव करने के लिए। नॉर्मली आप चाहो तो इसका साइज़ घटा सकते हो साइजिंग में जाकर, इसके अलावा आप अलग-अलग मेथड भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट मैशिंग का साइज़ चेंज करना चाहते हैं, थोड़ा और छोटा करना चाहते हैं, तो आप मैश पे क्लिक कर कर यहाँ पर आपको एलिमेंट साइज़ दिख जाएगा जो कि डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है। आप चाहें तो इस डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर कर इस मैशिंग, मैशिंग का साइज़ डिफाइन कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी और छोटी मैश चाहिए तो। एक्चुअली मैश हमें इसलिए बनानी पड़ती है क्योंकि ansys इस पूरे कंपोनेंट को एक बार में सॉल्व नहीं कर पाता, इसलिए उसको वो छोटे-छोटे कंपोनेंट में डिवाइड करता है। जिस तरीके से हम किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, जैसे d x upon d t, यानी कि किसी एक क्वांटिटी को हम x के रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं और वापस से इंटीग्रेट करते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। इसी तरीके से ansys प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसको छोटे-छोटे कंपोनेंट में डिवाइड करता है, जिसको हम मैशिंग कहते हैं। चलिए अब हमने मैशिंग भी जनरेट कर ली है और बाउंड्री कंडीशन तो हमने ऑलरेडी लगाई दी थी। तो चलिए अब हम यहाँ पर सॉल्यूशन पे जाकर इसको राइट क्लिक कर कर सॉल्व कर लेते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट हमें first six mode of vibration frequency देगा। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो एनालिसिस सेटिंग होती है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप देख पाएंगे यहाँ पर फर्स्ट सिक्स मोड ही लिखे होते हैं। इसलिए अगर हम कोई भी मोड शेप डिफाइन नहीं करते तो बाय डिफ़ॉल्ट वो यहाँ पर फर्स्ट सिक्स मोड ही कैलकुलेट करता है। जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर सॉल्यूशन डन हो चुका है। अब यहाँ पर आप सॉल्यूशन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर नेचुरल frequency सारी लिखी हुई आ जाएंगी। मैं इसको एक बार छोड़ थोड़ा और ऊपर कर लेता हूँ ताकि आपको ग्राफ दिख पाए। ये यहाँ पर ग्राफ की frequency आ गई है, बट अभी वो frequency यहाँ पर शो नहीं हुई है। आप यहाँ पर एक बार राइट क्लिक करेंगे, सिलेक्ट ऑल कर देंगे, अगेन राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा क्रिएट मोड शेप रिजल्ट। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे वो सारी की सारी मोड शेप आपकी यहाँ पर आ जाएंगी। जैसे कि आपने यहाँ देख रहे होंगे ये सारी की सारी मोड शेप यहाँ पर आ चुकी है। अगेन आप वापस से राइट क्लिक करेंगे और इवेल्युएट रिजल्ट पर क्लिक करेंगे तो ये जो रिजल्ट हैं वो सारे इवेल्युएट हो जाएंगे अलग-अलग, यानी जो हमने सिक्स मोड शेप निकाली थी उसमें जो अलग-अलग frequency हमारी आई है, अब हमें पता चलेगा कि कौन से मोड, मोड में कौन सी frequency आएगी। सपोज मैं फर्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप फर्स्ट के रिजल्ट देख पा रहे होंगे। आप इसको, आप इसके कलर कॉन्टूर को चेंज भी कर सकते हैं। सपोज यहाँ से मैं इसको चेंज कर सकता हूँ like this, like this, no wire frame method. तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये है हमारा फर्स्ट मोड ऑफ फेलियर, जो कि हमारी frequency कितनी आ रही है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। जो हमारी फेलियर की frequency है दैट इज 7.16 हर्ट्ज, यानी कि अगर 7.16 हर्ट्ज का अगर कोई भूकंप आता है, अर्थक्वेक आता है, तो उसके फेल होने के चांसेस सबसे पहले यहाँ से होंगे, जो कि ट्रसेस का अपर पोर्शन है। यानी bridge को अभी भी कोई नुकसान नहीं हो रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, क्योंकि ये जो रीजन है वो मोस्टली ब्लू कलर का है, इसमें कोई भी हमारा कोई ज़्यादा हाई स्ट्रेस या हाई deformation नहीं है। बट जो हमारी जो ट्रसेस हैं इसमें हमारी सबसे ज़्यादा deformation हो रही है, यानी फेलियर के चांसेस अगर सेवन हर्ट्ज का भूकंप आता है तो सबसे पहले फेलियर के चांसेस इस पोर्शन से ही स्टार्ट होंगे, बट bridge हमारा स्टिल अभी भी सेफ रहेगा। और आप चाहें तो देख सकते हैं कि किस तरीके से deformation होगा। उसके लिए आपको यहाँ पर एनिमेशन का एक बटन दिया होता है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि इसमें deformation किस तरीके से स्टार्ट होगी। इसी तरीके से कुछ deformation होगी क्योंकि ये पोर्शन हमारा फिक्स है, आई सेक्शन बीम इस साइड से और पीछे की साइड से फिक्स है, तो जो bridge हमारा है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में ऑसिलेट कर रहा है ऊपर की साइड से। अब हम सेकंड deformation को देख लेते हैं। सेकंड deformation पर जब हम क्लिक करेंगे तो ये है हमारा मोस्टली फेलियर का चांसेस, क्योंकि अब जो deformation है सेकंड, जो हमारा सेकंड Resonance frequency है जो निकल कर आई है, इसमें हमारा जो bridge है वो हमारा यहाँ पर फेल कर गया है। रेड पोर्शन आप देख रहे होंगे कि bridge अब जो फेल, फेल कर रहा है वो हमारा जो जहाँ तो जहाँ पर हमारी ये रॉड होती है वहाँ से ये फेल कर रहा है, यानी बिटुमिन की लेयर्स ये यहीं से फेल करता रहा है। अब जैसे deformation टू में आप देख पा रहे होंगे, अब इस कंडीशन में हमारा bridge जो है फेल कर जा रहा है, क्योंकि अब जो deformation मैक्सिमम निकल कर आ रही है वो हमारी रोड पर आ रही है, जहाँ पर हमारी व्हीकल चलते हैं वहाँ पर निकल कर आ रही है। चलिए फेलियर का रीज़न तो हमें यहाँ पर मिल गया है देखने को कि कहाँ से फेल होगा। अब ये देख लेते हैं ये कौन सी कंडीशन में फेल हो रहा है। उसके लिए आपको यहाँ पर एनिमेशन का बटन, एनिमेशन का बटन प्ले करना होता है। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये जो फेल होगा वो वर्टिकल मोशन में फेल होगा, यानी कि जो, अ, अप एंड डाउन मोशन होते हैं Bridge के, उसमें ये फेल होगा और यही हमारी नॉर्मल कंडीशन भी होती है। अगर हमारे पास कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है या फिर रॉड है तो वो नॉर्मली इसी कंडीशन में फेल होगी, यानी मिड पॉइंट से ही सबसे पहले फेल होगी। तो एक्चुअली में अगर देखा जाए तो हमने जो bridge डिज़ाइन किया है उसकी जो फेलियर frequency है वो हमें मोड शेप टू में मिल रही है और उसकी फेलियर frequency आप यहाँ पर देख सकते हो या फिर यहाँ पर ऊपर की तरफ देख सकते हो, जो कि है 8.219 हर्ट्ज। ये हमारी फेलियर की frequency है। इसके बाद आगे की जितनी भी फेलियर frequency है वो बढ़ती ही जा रही है, जैसे कि आप यहाँ टेबल पर देख रहे होंगे। बट सबसे कम जो frequency है फेल होने की दैट इज 7.168 हर्ट्ज, यानी कि आप इसको Resonance frequency कह सकते हैं जो हमारी फर्स्ट deformation है, आप इसको Resonance frequency भी कह सकते हैं और इसके अलावा आप सेकंड deformation को भी Resonance frequency कह सकते हैं। वो इसलिए कि जो फर्स्ट, अ, जो मोड शेप है उसमें Resonance frequency आप कंसिडर कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस कंडीशन में bridge आपका, अ, नियर अबाउट सेफ रहेगा, क्योंकि जो ऊपर का जो पोर्शन है वो स्ट्रक्चरल स्टील का है और उसमें थोड़ी बहुत deformation होगी, बट जो deformation है भले ही उसमें deformation हो रही है लेकिन वो बहुत बहुत कम हो रही है। जो bridge है वो बहुत बड़ा है बट स्टिल इसके अंदर जो deformation यहाँ पर मैक्सिमम deformation लिखी हुई आ रही है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे वो है 0.0729 mm, क्योंकि जो deformation यहाँ पर शो हो रही है वो mm में हो रही है, जैसे कि आप यूनिट यहाँ पर देख सकते हैं, यूनिट जो है वो mm में है। तो यहाँ पर आप खुद एनालाइज कर सकते हैं कि जो deformation है वो बहुत ही ज़्यादा कम है फर्स्ट, फर्स्ट मोड में, फर्स्ट मोड, मोड शेप में जो deformation है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, इसलिए हम इसको नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं। लेकिन जो सेकंड मोड ऑफ deformation है उसमें deformation थोड़ी बढ़ गई है और साइड बाय साइड frequency भी बढ़ गई है और हमें एक्चुअल में वही मोड शेप देखने को मिला है जिसमें नॉर्मली bridge हमारे फेल होते हैं, इसलिए हम, अ, सेकंड मोड को कंसिडर कर सकते हैं एज अ Resonance frequency. तो ये था bridge का एक शॉर्ट एनालिसिस कि किस तरीके से हम चेक करेंगे कि हमारा जो bridge है वो कितने अर्थक्वेक की frequency पर फेल हो जाएगा, कितनी vibration frequency पर फेल हो जाएगा। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.